नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसी गोली के बारे में सीखने वाले हैं कि जो पुरुषों के अंदर तुरंत इरेक्शन लाने में मदद करेगी। तो प्रॉब्लम यह होती है कि कुछ पुरुषों के अंदर ईडी की समस्या हो जाती है। उसके कारण क्या होता है कि वहाँ पे उनको तनाव नहीं आता, कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स में इरेक्टाइल डिसफंक्शन या फिर शॉर्ट में ईडी की समस्या कहते हैं। फिर उनका लिबिडो भी कम हो जाता है और उसके कारण जो प्रॉब्लम क्रिएट होता है जिसको हम नपुंसकता भी कहते हैं। तो ये प्रॉब्लम को तुरंत सॉल्व करने के लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है जिसके बारे में सीखते हैं आज के VIDEO LECTURE के अंदर, कि जिसका नाम है मेगालिस 20 टैबलेट। तो ये जो अलग-अलग टॉपिक्स है उसकी डिटेल में स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं मेगालिस 20 के बारे में। तो मेगालिस 20 जो है वो ऐसी क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम पी डी ई फाइव इनहिबिटर्स कहते हैं, और पी डी ई का जो फुल फॉर्म होता है वो है फॉस्फोडाइएस्टरेज 5 इनहिबिटर। तो ये जो मेडिकेशन जो है, अ, उसके अंदर सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो वो है टाडालाफिल है, और जो उसका ब्रांड नेम है वो है मेगालिस। अब मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो मैक्लियोड्स फार्मास्यूटिकल उसके ब-, अ, मैन्युफैक्चर है। और मैक्लियोड्स के बारे में मैं आपको बताऊँ कि ये जो इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है जिसकी हेड ऑफिस इंडिया में मुंबई में है। तो अब ये जो टैबलेट है उसके बेसिक यूज़ हम समझे तो जो ईडी का जो प्रॉब्लम है, तुरंत इरेक्शन लाना है, लिबिडो को ट्रीट करना है, तो उसके लिए ये जो टैबलेट है उसको प्रिस्क्राइब की जाती है। पर ध्यान ये रखना है कि उसको प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही यूज़ करना है। तो यहाँ पे वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी नई बुक है बीमारियाँ और उनका उपचार, तो आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। तो ये बुक के अंदर हमने अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीखा है कि जैसे यहाँ पे हम ईडी और उसका सॉल्यूशन देख रहे हैं, ऐसे ही बहुत सारी बीमारियों के बारे में वहाँ पे दिया है, उनके उपचार के बारे में दिया है। तो ये जो बुक है उसको ऑर्डर करने के लिए और उसके सैंपल कॉपी को चेक करने के लिए आप यहाँ पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो अब ये टैबलेट की लेबल की स्टडी अच्छे से कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखो लेबल में, तो ये हो गई कंपनी की डिटेल, मैक्लियोड उसको बनाता है, मेगालिस 20 उसका ब्रांड नेम है। 20 इसलिए लिखा है कि जो टाडालाफिल सॉल्ट कंटेंट है वो 20 मिलीग्राम जितना एक टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। फिर यहाँ पे हम देखिए तो जो स्ट्रिप पैकिंग में ये अवेलेबल होता है और 4 टैबलेट जो है वो आपको मिल जाती है। पर यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि अगर ये टैबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है तो उसको रोज़ यूज़ नहीं करनी है, बिकॉज काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स हो सकती है।
अब समझते हैं ये टैबलेट काम कैसे करती है। तो स्पेशली जो प्रॉब्लम है कि इरेक्शन ना आना, तो इरेक्शन ना आने का रीज़न ये होता है कि जो ब्लड का जो फ्लो होता है वो कम हो जाता है। तो ब्लड फ्लो रिड्यूस होने से क्या होता है कि वहाँ पे तनाव नहीं आता और सही से इरेक्शन नहीं होता। तो ये जो हमारी मेडिकेशन है वो क्या करती है, तो वो एरिया में ब्लड फ्लो को जो है वो इंक्रीज कराती है। और ब्लड फ्लो को कैसे इंक्रीज कराती है, तो जो ब्लड वेसल्स होती है उनको डायलेट कर देती है और ऐसा होने पे वो एरिया में ब्लड फ्लो इंक्रीज हो जाता है और ब्लड फ्लो इंक्रीज होने से जो इरेक्शन का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाता है। अब उसके डोज की हम बात करें तो एडल्ट डोज रहता है ten M G orally once a day और उसका जो मेंटेनेंस डोज रहता है पाँच से लेकर twenty M G orally once a day. तो यूजुअली ट्रीटमेंट दस एम जी से भी स्टार्ट होती है लो डोज से, और आगे जाके ट्वेंटी एम जी का भी ये टैबलेट है वो पेशेंट यूज़ कर सकता है, पर दिन में एक ही बार जो है वो ये सिंगल टैबलेट यूज़ करनी है और हफ्ते में एक ही बार यूज़ करो वो काफ़ी अच्छा रहेगा, वरना काफ़ी ज़्यादा आपको साइड इफ़ेक्ट्स हो सकती है। अब उसके प्राइस की हम बात करें तो ये चार टैबलेट अराउंड फोर थर्टी के आसपास पड़ती है और एक टैबलेट की जो प्राइस रहती है अराउंड हंड्रेड एंड एट रुपीज़ के आसपास रहती है। तो यहाँ पे मैं आपको फिर से रिमाइंडर देना चाहूँगा, जो हमारी बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, तो ये आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। बुक को परचेस करने के लिए दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट सीखना ज़रूरी है कि अगर ये टैबलेट आपको सूट नहीं करती तो कौन से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले सर दर्द हो सकता है, और बैक पेन हो सकता है, मसल्स में पेन हो सकता है, आपके पैरों में, आपके हाथ में दर्द हो सकता है, नाक बंद हो जाना, और इनडाइजेशन जैसा फील करना, और कई बार फेशियल फ्लशिंग यानी कि गाल ठंडे हो जाना या फिर गाल जो है वो गर्म हो जाना, चेहरा गर्म होना, ठंडा होना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। फिर वार्निंग्स ये रहेगी कि अगर किसी को मेगालिस का जो कंटेंट है टाडालाफिल, उसकी एलर्जी है तो उसको यूज़ ना करें। फिर किसी को किडनी की बीमारी है, लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, एनीमिया का प्रॉब्लम है, ब्लड कैंसर है, फिर जो आपका प्राइवेट पार्ट है वहाँ पे कोई डिफॉर्मेशन है, मतलब कि वहाँ पे कोई एनाटॉमिकल प्रॉब्लम है तो आप उसको यूज़ ना करें, और कैंसर या फिर बोन मैरो का प्रॉब्लम है। फिर ध्यान ये रखना है कि अगर आपकी एज भी सिक्सटी प्लस है तो एक बार आपके डॉक्टर को ज़रूर से कंसल्ट करें और उनकी एडवाइस के बाद ही उसको यूज़ करें। और साथों साथ ज़रूरी है कि आप आपका ब्लड टेस्ट भी कराते हैं।
ज़रूरी है कि कोलेस्ट्रॉल रिलेटेड भी टेस्ट कराते हैं, आपका ब्लड प्रेशर वगैरह चेक करवाते हैं और उसके बाद ही ये मेडिकेशन को जो है वो यूज़ करते हैं। फिर अगर कोई पर्सन ये टैबलेट को खाता भी है तो उस वक्त अल्कोहल यूज़ ना करें। गलती से भी आप अल्कोहल भी यूज़ करते हैं और ये भी टैबलेट खाते तो बहुत सारे डेंजरस प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं। अब प्रेगनेंसी कैटेगरी बात करें तो ये महिलाओं में यूज़ करनी ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये पुरुषों के लिए ही है, तो महिलाएं उसको यूज़ ना करें। फिर ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस देखें तो कौन से दूसरी दवाइयों के साथ हमारी ये जो टैबलेट है वो इंटरेक्शंस करती है, मतलब कि दो दवाइयों के बीच में कोई रिएक्शन हो सकती है। तो अगर आप एम्लोडिपिन खा रहे हैं तो मेगालिस यूज़ ना करें, बिकॉज जैसे मैंने बताया कि जो बीपी के पेशेंट है या फिर आपने चेक भी नहीं करवाया कि आपका बीपी हाई रहता है और आपने गलती से यह टैबलेट खा ली तो कुछ और कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो ध्यान रखें कि आप एम्लोडिपिन ले रहे हैं, लिसिनोप्रिल, लॉसार्टन, मेटाप्रोलोल जैसी बीपी की दवाइयाँ ले रहे हैं या फिर रायोसिगाउट ले रहे हैं, नाइट्रोग्लिसरीन ले रहे हैं, कीटोकोनाजोल ले रहे हैं, तो ये दवाइयों के साथ कभी भी कॉम्बिनेशन मेगालिस का ना बनाएं। एक और लिस्ट है यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि इट्राकोनाजोल, इरिथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, रिफाम्पिसिन है, फिनोबार्बिटाल, फिनेटॉइन, कार्बामेजेपिन और रिटोनाविर के साथ भी ये टैबलेट ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करती है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी ज़रूर से देख सकते हैं कि जहाँ पे मैंने आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है वो दी है। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Good luck and all the best.